हेलो, नमस्कार दोस्तों, NCERT history चैनल पर आपका स्वागत है। और आज हम कक्षा छठी का प्रथम अध्याय क्या, कब, कहाँ और कैसे पढ़ेंगे। और आशा करता हूँ कि आप सबको बहुत अच्छे से ये लेसन समझ में आएगा। और यहाँ आप सबसे पहले एक गुड़िया की तस्वीर देख रहे हो और यहीं से रसीदा के सवाल से ये पाठ शुरू होता है। और रसीदा या आप आज एक कोई न्यूज़पेपर अखबार लेकर के बैठे हो और उसके कोने में एक खबर लगी हुई है कि सौ साल पहले, और वो खबर पढ़ करके आपको पता चलता है कि आज ही के दिन सौ साल पहले ये घटना घटित हुई। इसी तरह से कल क्या घटित हुआ ये आपको न्यूज़पेपर से, रेडियो सुनने से, टीवी सुनने से पता चलता है। जो घटना 10-20 साल पहले घटित हुई आप अपने माँ-बाप और जो पचास सौ साठ साल पहले हुई अपने दादा दादी से पूछ सकते हो। उससे पहले जो कुछ घटित हुआ उसे आप किससे पूछेंगे? तो इस मामले में इतिहास आपकी बहुत मदद करता है। तो देखते हैं कि इतिहास हमें क्या-क्या बताता है। इतिहास हमें अतीत के बारे में जानने में बहुत मदद करता है। अतीत क्या, जैसे लोग पुराने टाइम में आज से हज़ारों साल पहले, सैकड़ों साल पहले क्या खाते थे, कैसे कपड़े पहनते थे, कैसे घरों में रहते थे, कैसे अपने पेट पालते थे, पशुपालक, किसान, शासक, व्यापारी और कलाकार, संगीतकार का जीवन कैसा था। उस समय आप जैसे बच्चे क्या खेल खेलते थे, कौन-कौन सी कहानियाँ सुनते थे, कौन से नाटक देखा करते थे या फिर कौन-कौन से गीत गाते थे। तो ये सब कुछ इतिहास का ही एक भाग है। इतिहास एक बहुत ही रोचक और इंटरेस्टिंग विषय है। तो इतिहास की हमारी शुरुआत होती है पाषाण काल से, लेकिन इस पुस्तक में हम जो मानव पाषाण यानी कि पत्थरों के औजारों का प्रयोग करता था शुरुआत में, उसे हम कहते हैं संग्राहक और शिकारी मानव। संग्राहक का मतलब है कि वो फल, फूल और सब्जियां वगैरह इकट्ठी करके अपने खाने के लिए संग्रहण करके रखता था और जानवरों का शिकार करके अपना पेट पालता था। तो इस पाठ में ये जो मैप दिया हुआ है, नक्शा दिया हुआ है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। यहाँ पर आप भारत के बिल्कुल मध्य में नर्मदा नदी देख रहे हो और नर्मदा नदी विंध्य की पहाड़ियों से होकर के निकलती है। यहीं पर एक स्थान है भीमबेटका।
और जो शुरुआत का मानव था वो एक यहीं पर जो छोटी छोटी गुफाएं हैं इन पहाड़ियों में उनमें रहता था और आसपास जो भी फल फूल होते थे उन्हें चुनता था और आसपास जितने भी जानवर थे उनका शिकार करके अपना पेट पालता था। और जैसे ही उसके लिए थोड़ा सा फ्री टाइम होता, उनके बच्चे या बड़े जिनको कला में बहुत ही मज़ा आता था, वो हज़ारों साल पहले किसी न किसी प्राकृतिक रंग का सहारा लेकर के वहाँ पर कलाकृतियाँ भी बनाई। और उन कलाकृतियों को देखने से पता चलता है कि उस समय मानव क्या-क्या काम करता था, कैसे शिकार करता था, कैसे औजार थे, किस तरह से समाज में रहता था। तो ये जो स्थान है जो बिल्कुल सेंटर में आपको भीमबेटका नाम से दिखाई दे रहा है, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है और गुफाएं उनके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होती थी, क्योंकि इससे जो जंगली जानवर, शेर इत्यादि उनको तंग नहीं कर सकते थे, तो उनके लिए एक आश्रय बनता था यहाँ पर। और इसके बाद में आप इधर देखिए, ये भी भारत का एक अंग रहा है। अभी तो ये पाकिस्तान में है, लेकिन भारत के इतिहास में सदैव से ये स्थान भारत का भाग रहा है। यहाँ पर लिखा रहा है मेहरगढ़, और यहीं से ये लगा लीजिए, मैं साथ में एक बात और आपको बताता हूँ कि अब आप देखोगे कि यहाँ से यहाँ तक भारत पहाड़ियों से घिरा हुआ था और ये उत्तर दिशा हुई और दक्षिण दिशा में भारत पूरा का पूरा इधर समुद्र था नीचे तक। तो भारत में कोई भी बाहर से प्रवेश करता था तो उसके लिए दो रास्ते होते थे, एक तो यहाँ से और एक यहाँ से। तो यहाँ का जो दर्रा था उसे हम खैबर सॉरी बोलन दर्रा कहते हैं। तो बोलन दर्रे के पास ही पहाड़ों के बीच में एक बहुत ही छोटा सा उपजाऊ मैदान है और उस मैदान के बीच में ये आपका मेहरगढ़ नामक गांव है, जो भारत में सबसे प्राचीन बसा हुआ गांव था, लगभग सात से आठ हजार वर्ष पूर्व। और इस मेहरगढ़ गांव की कई खास बातें हैं कि जब इसकी खुदाई होती है तो सबसे ऊपर की परत सबसे अंत की होती है और जैसे जैसे हम नीचे जाते हैं सबसे पुरानी परत मिलती है। तो सबसे पहले भारत में मानव ने गेहूं और जौ की खुदाई इसी जगह पर करनी शुरू की थी। किस जगह पर? मेहरगढ़ में। और भैंस का आपस पालन, बकरी का पालन ये भी यहीं से शुरू किया था। जैसा कि आप सबको जान करके बहुत ही आनंद होगा, मज़े आएंगे कि इंसान ने सबसे पहले कुत्ता पालना शुरू किया। अब आप पूछोगे कि क्यों भाई सबसे पहले कुत्ता ही क्यों पाला? तो जैसे ही कुत्ता मानव के पास आया तो मानव ने देखा कि अच्छा ये तो आपको बिल्कुल भी हानि नहीं पहुंचाता, आपके बचे खुचे को जो भी खाना मानव छोड़ता है वो खा लेता है और किसी तरह का नुकसान नहीं पहुंचाता। ये सब चीज़ मानव देख रहा था और ये रात्रि के समय उसकी रक्षा भी कर रहा था। तो कुत्ता उसे बहुत ही उपयोगी लगा और किसी भी तरह से नुकसानदेह नहीं लगा, इसलिए सबसे पहले कुत्ता पाला, फिर भेड़, बकरियां, सुअर, ये सारे के सारे मानव के साथ रहने लगे, क्योंकि मानव जो मांस खाता था इसलिए इनके मांस का उपयोग करके वो जीवित रह सकता था। तो ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण बस्ती है मेहरगढ़। इसके बाद में आप देखेंगे यहाँ पर जो ये गंगा और यमुना नदी मिलती है, यहाँ पर कोल्डी हवा नामक जगह है। देखिए कोल्डी हवा नामक जगह जो आप देख रहे हो, ये नदियों का और बहुत ही उपजाऊ मैदान था। तो वहाँ पर जब आपने पहले मेहरगढ़ देखा, वहाँ पर इतनी बारिश और इतनी न पानी नहीं था, लेकिन यहाँ पर बहुत पानी है, मिट्टी बहुत उपजाऊ है। तो आप खुद ही सोच के बताइए कि बहुत ज़्यादा पानी होता है वहाँ पर कौन सी फसल होती है वत्सल बताइए? बहुत ज़्यादा पानी होता है। हाँ, चावल, जिसे राइस कहते हैं। तो भारत में सबसे पहले चावल कोल्डी हवा में ही हुआ था। और ये एक बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। और यहाँ पर आप इसी नक्शे में यहाँ पर देख रहे हो मगध नामक जगह, जो ये सोन नदी आगे जा रही है और इसी के गंगा के पास सोन के यहाँ पर जा कर के आप पाटलिपुत्र आज की पटना देख रहे हो। और ये जो आपने अशोक महान, चंद्रगुप्त मौर्य, चाणक्य के जो नाम सुने हैं, वो सारे के सारे इसी स्थान पर बाद में जा कर के हुए। उस टाइम में पूरे भारत में छोटे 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 बहुत से गणतंत्र और राजतंत्र होते थे, लेकिन ये खास बात है कि मगध का जो राजतंत्र था वही सबसे बड़ा राजतंत्र और साम्राज्य का रूप धारण किया। क्यों? क्योंकि मिट्टी उपजाऊ थी, नदियां पास में थी, लोहे के भंडार थे। और ये भी आपके लिए जानना बहुत ही आवश्यक है कि लोहा सबसे बड़ा आविष्कार था उस टाइम का। जैसे ही लोहे का पता चला, लोहा बहुत ही सख्त धातु थी और यहाँ पर खेती बाड़ी करने के लिए बहुत सख्त धातुओं की खेती बाड़ी करने के लिए, जो ज़मीन साफ करने के लिए, जो जंगल साफ करने होते हैं, तो लकड़ी काटने, जंगल काटने के लिए लोहे की ज़रूरत होती थी। और जब आप यहाँ इधर शुरुआत में जो मेहरगढ़ देख रहे हो, इसमें थोड़े दिन बाद में जब इस क्षेत्र में, यहाँ पर मैं आपको थोड़ा दिखाता हूँ, ये सिंधु घाटी का क्षेत्र और यहाँ पर सिंधु घाटी जिसे हड़प्पा संस्कृति भी कहते हैं, ये भी विकसित हुई थी। लेकिन यहाँ पर तब तक इस जगह पर जो सभ्यता विकसित हुई, यहाँ पर जंगल घने नहीं थे और मानव के पास केवल तांबा धातु ही था, तांबा और टिन जिससे कांसा बनता था, वो इतनी सख्त नहीं होती थी, तो हल्के फुल्के पेड़ ही काट सकती थी। लेकिन जैसे जैसे इधर बढ़ रहा था मानव, तो यहाँ पर जंगल घने होते जा रहे थे और वो जंगल तांबे और इन औजारों से नहीं काटे जा सकते थे। लेकिन ये एक अच्छी बात थी कि यहाँ पर आने के से पहले उसने लोहे की खोज कर ली और उसी लोहे से बड़े-बड़े हल बने, बड़े-बड़े औजार बने, लकड़ी काटने के लिए कुल्हाड़ियाँ बनी। तो ये सब चीज़ें होने के बाद में मानव के लिए बहुत ही फ़ायदेमंद स्थितियाँ रही। चलिए थोड़ा और आगे बढ़ते हैं और ये देखिए, ये सब कुछ हम पहले कर चुके हैं, आपको सब चीज़ें हम मानचित्र में बता चुके हैं, वही सब बातें हैं। यहाँ पर जब आप हमारे देश का नाम इंडिया या हिंदुस्तान क्यों पड़ा, ये शॉर्ट में मैं आपको बता देता हूँ, लेकिन इसको अच्छे से समझना हो तो मेरे इसी चैनल पर history behind the names of our country India Hindustan video जब आप देखोगे, पाँच मिनट की वीडियो है, बहुत अच्छे से समझ में आएगा कि फिर भी मैं थोड़ा सा यहाँ पर आपको समझाना चाहूँगा कि ये हमारे देश का मानचित्र है और मैंने थोड़ी देर पहले ही आपको बताया था, यहाँ और यहाँ दो जगह से भारत में एंट्री होती है विदेश से, या फिर कहें कि मध्य एशिया से, यूरोप से जो भी आते हैं उनकी एंट्री यहाँ से होती है। और सबसे पहले ये जो सिंधु नदी लिखा हुआ है, ये जब आती है तो ईरान की तरफ से जो लोग आए उन्होंने कहा कि ये सिंधु नदी है और इसके पार जो ये सारी भूमि है, वो खास बात ये थे कि ईरानी लोग इस सिंधु नदी को हिंदू नदी बोलते थे और इससे पार के स्थान को हिंदुस्तान बोलते थे। इसी तरह से जो यूरोप में रहने वाले लोग थे वो सिंधु नदी को इंडस नदी बोलते थे और इंडस के पार जो भी था उसे इंडिया बोला जाता था। तो अब आपको समझ में आया कि सिंधु नदी की वजह से ही हमारे देश का नाम इंडस की वजह से इंडिया और हिंदू से हिंदुस्तान पड़ा। तो चलिए आगे बढ़ते हैं और बाकी की कंसेप्ट समझते हैं। तो ये था हमारे देश का नाम। और यहाँ पर आप ये सोच रहे होंगे कि हमें हिस्ट्री के बारे में पता कैसे चलता है। तो हिस्ट्री के बारे में जैसे आप जासूसी वाले जो चैनल देखते हो, चैनल क्या सीरियल देखते हो, उन सीरियल में आप देखते हो कि वो कैसे कैसे किसी न किसी चीज़ से जासूसी करते हैं, सूचनाएं लेते हैं। उसी तरह से एक इतिहासकार जो इतिहास लिखता है उसका एक दोस्त ही लगा लीजिए, एक पुरातत्वविद होता है जो पुरानी चीज़ें देख करके उनके बारे में जासूसी या सूचनाएं लेकर के आप तक ले करके आता है। चलिए यही बात देखते हैं कि हमें एक तो मैन्यूस्क्रिप्ट से बहुत सी सूचनाएं इतिहास के बारे में मिलती है। मैन्युस्क्रिप्ट या पांडुलिपि कोई बड़ी बात नहीं है। कागज़ या किसी भी चीज़ पर जो भी हाथ से लिखी हुई लिखावट है या स्क्रिप्ट है, लिपि में लिखा गया है, उसको हम मैन्युस्क्रिप्ट कहते हैं। मतलब जो कुछ हाथ से लिखा हुआ है, हैंड रिटन है, वो मैन्युस्क्रिप्ट है या पांडुलिपि है। इसमें और कोई बड़ी कंसेप्ट नहीं है। और ये जो आप देख रहे हो यहाँ पर, ये एक जो पांडुलिपि है ये कागज़ पर नहीं लिखी गई है, क्योंकि उस टाइम में भारत में कागज़ और दुनिया में कहीं पर भी नहीं था, और भारत में वैसे भी ये काफ़ी लेट आया। तो ये जो देख रहे हो ये पांडुलिपि भोज पत्थर पर लिखी गई है। अब आप सोच रहे होंगे भोज या भोज पत्थर ये क्या होते थे? ये पेड़ों के पत्ते ही होते थे। पेड़ों के पत्तों को बिल्कुल अच्छे से तैयार करके और उन्हें लिखने लायक बनाया जाता था। तो आप जो ये देख रहे हो ये भोज पत्थर का एक पत्ता है, और हमारे पुराने टाइम की ज़्यादातर रचनाएं इन्हीं भोज पत्थर पर लिखी जाती थी या फिर कपड़े पर लिखी जाती थी। तो ये तो आप अब आप सोच ही रहे होंगे कि ये आज तक आजकल कितने एक मिलते होंगे, तो अब ये कम मिलते हैं। जैसा कि आपको भी लग रहा होगा कि पत्ते के जो पेड़ का पत्ता है, कोई भी कीट पतंगे या किसी भी तरह से कोई जीव जंतु नुकसान है पहुंचा सकते हैं। ये बायोडिग्रेडेबल होते हैं, इस वजह से आज ये बहुत कम मात्रा में मिलते हैं। तो ये अगर कम मात्रा में मिलते हैं तो और हम कहाँ-कहाँ से ये सूचनाएं प्राप्त कर सकते हैं, तो ये भी एक सोचने की बात है। तो अभिलेखों से हम जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। अभिलेख भी बहुत ही आसान सी चीज़ है। किसी पत्थर पर, किसी शिला पर, कुछ भी हार्ड सरफेस पर कोई भी कुछ भी लिखा होता है उसे हम इतिहासकार अभिलेख बोलते हैं। जैसे पहले हमने देखा कि भोजपत्र पर हाथ से लिखी गई आ, किसी भी लिखावट को हमने क्या बोला था, पांडुलिपि। और इसी तरह से जब किसी पत्थर पर कुछ भी लिखते हैं तो उसे हम बोलते हैं शिलालेख या अभिलेख। और यहाँ पर आप जब ध्यान से देखोगे तो दो अलग-अलग भाषाओं में लिखा हुआ मिल रहा है। आप ऊपर यहाँ तक, अब मैं अंडरलाइन करके आपको दिखाता हूँ, इससे ऊपर सॉरी इससे ऊपर की जब इस शिलालेख में देखोगे तो दूसरी भाषा है और नीचे आप देखोगे तो अलग स्क्रिप्ट है। स्क्रिप्ट का मतलब लिपि अलग-अलग है। तो ये जो हमारा जो आप अभिलेख देख रहे हो ये ऐतिहासिक दृष्टि से बहुत ही महत्वपूर्ण है। अशोका ने जो अपने समा संदेश देने के लिए, जनता के लिए जो अभिलेख लिखे उसे बहुत लंबे टाइम तक कोई भी पढ़ नहीं पाया, क्योंकि उस लिपि को लिखने के तरीके को मानव पढ़ने के तरीके को भूल चुका था कि इस लिपि का अर्थ क्या होता है, और वो लिपि थी ब्राह्मी।
तो अब आप सोच रहे होंगे कि फिर पढ़ा कैसे, बहुत से अभिलेख मिले, उनका कोई अर्थ नहीं निकला। लेकिन जैसे ही ये जो हमारा अभिलेख है ये कंधार में मिला है, कंधार आप सबको पता है कि अफगानिस्तान में है और वो भी अशोक के साम्राज्य का एक भाग था, क्योंकि जहाँ पर अभिलेख है इसका मतलब वो उसके साम्राज्य का भाग भी है। तो ये आप देख रहे हो ऊपर यूनानी लिपि है और सॉरी ऊपर आपकी ये ब्राह्मी लिपि है और नीचे यूनानी लिपि है। तो जब इसको पढ़ने वाले विलियम जोन्स ने इसे देखा तो वो बहुत खुश हुआ देख करके। क्यों? क्योंकि जब ये यूनानी लिपि उसे आती थी और यही संदेश जो यूनानी लिपि में लिखा हुआ है यही ब्राह्मी लिपि में लिखा हुआ था, तो जैसे दोनों लिपियों की तुलना करके वो पढ़ पाया और उसके बाद में भारत में जितने भी ब्राह्मी लिपि में अभिलेख थे वो सारे के सारे पढ़ पाए। तो इस तरह से ब्राह्मी लिपि की विलियम सॉरी विलियम जोन्स की तो संस्था थी और जेम्स प्रिंसेप ने इसे पढ़ा था अठारह सौ सैंतीस ईस्वी में। और अब हम और आगे बढ़ते हैं। इसके अलावा और भी बहुत सी चीज़ों से हमें सूचनाएं मिलती है, जैसे कि पुराने टाइम की कोई बस्ती हो उसकी खुदाई करने के बाद में जो औजार, हथियार, बर्तन, आभूषण मिलते हैं, क्योंकि राजा महाराजा तो लेख लिखवा लेते थे कि ये लिखिए मैंने यहाँ पर विजय प्राप्त की है, यहाँ पर विजय प्राप्त की है, लेकिन आम आदमी तो कोई भी अपने लेख और डायरी या फिर इस तरह से अभिलेख नहीं लिखवाता। तो उसकी जानकारी हमें कहाँ से मिलती है? उनके द्वारा जो वस्तुएं रह गई और उन बस्तियों की जब खुदाई होती है तो पुरातत्वविद फिर अपने तर्क के आधार पर अनुमान लगाते हैं कि इन चीज़ों का कैसे कैसे प्रयोग होता था। जैसे यहाँ पर आप ये मटका देख रहे हो, इसे हिंदी में मृदभांड बोलते हैं, इंग्लिश में पोट्री बोलते हैं। तो ये पोट्री देखिए, ये सैंतालीस सौ वर्ष पूर्व इसका यानी कि सिंधु घाटी सभ्यता के टाइम में ऐसी पोट्री का प्रयोग होता था। तो बहुत ही सुंदर पोट्री है और ऊपर से आज तक देखिए आप हमारे जो मटके हैं वो इसी तरह से बनाए जाते हैं। इसके अलावा आप यहाँ पर जो ये देख रहे हो ये एक सिक्का है उस टाइम का। तब तक हमारी जो टेक्नोलॉजी और तकनीक थी वो इतनी विकसित नहीं हुई थी कि हम आज जैसे सिक्के बना पाते। तो सिक्के बनाते कैसे थे? तो ये बहुत ही मज़ेदार तरीका था। आप ध्यान से देखिए कि जब तक धातु को गर्म करने के बाद में ठंडा होने से पहले जब तक वो थोड़ी नरम होती, मतलब सॉफ्ट होती थी, तब ऊपर से एक हार्ड मोहर से उसके ऊपर दबाया जाता और फिर ये इस तरह से चित्र उभर आता। इसलिए इसे आहत मुद्रा कहते हैं। आहत का मतलब चोट पहुंचा करके कोई भी चीज़ को बनाना आहत मुद्रा कहलाती है। और ये आप इसके कॉर्नर से ये कटा हुआ देख रहे हो, इसका मतलब इसको जब बाद में तोला गया तो ये थोड़ी वज़न में ज़्यादा थी, तो इधर कॉर्नर काट लिया गया। तो टेक्निक इतनी हाई नहीं थी, इसका मतलब ये है। और ये सिक्का चांदी का था। तो आशा करता हूँ कि आपको खूब मज़े आ रहे होंगे। तो इसी तरह से पुरातत्वविद है वो देखते हैं कि जानवर, चिड़िया, मछलियों की हड्डियाँ ढूंढते हैं। आप सोच रहे होंगे कि क्यों? क्योंकि इसी से फिर अनुमान लगाया जाता है कि इस समय का मानव क्या खाता था, किस चीज़ का शिकार करता था। और जैसे थोड़ी देर पहले मैंने कहा था कि यहाँ का मानव गेहूँ की और जौ की खेती करता था, यहाँ का मानव खेती करता था चावल की। तो आप सब सोच रहे होंगे कि ये गेहूँ, जौ, चावल ये तो संभव ही नहीं है कि इतने हज़ारों सालों के बाद में बचे रहें। तो आप बिल्कुल ठीक सोच रहे हो, ये इस तरह से नहीं बचते। लेकिन जो मानव किसी भी अनाज के दाने को भून लेता है उसके बाद में वो दाना खराब नहीं होता। ऊपर की परत जो जल जाती है वो परत फिर जो कीड़े मकोड़े और अन्य जो बायोडिग्रेडेबल करने वाले जितने भी बैक्टीरिया वगैरह है वो उसे ख़राब नहीं करते, क्योंकि उन्हें मैसेज मिलता है इसके अंदर कुछ भी खाने लायक नहीं है। इसलिए जितने भी जले हुए दाने हैं वो पुरातत्वविदों को बचे हुए मिल जाते हैं। तो उसी से फिर अनुमान लगाया जाता है कि इस टाइम का मानव क्या खाता होगा। तो जिन भी चीज़ों से, किसी वस्तु से, किसी लेख से, अभिलेख से जो भी हमें इतिहास के बारे में सूचना मिलती है उसे हम स्रोत कहते हैं। क्या कहते हैं? स्रोत, या कुछ एक हिंदी में कई बार इसे स्रोत को स्रोत भी बोलते हैं। तो इतिहास जानने के जो भी साधन है वो सारे के सारे स्रोत कहलाते हैं, और इतिहासकार और पुरातत्वविद इन्हीं स्रोतों से जानकारी इकट्ठा करके आप तक लेके आते हैं। तो और आगे बढ़ते हैं। अच्छा, यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि इतिहास में तिथि का बहुत महत्व होता है कि कौन सी घटना किस तिथि को घटित हुई, इस चीज़ का बहुत महत्व होता है। और तिथि का अध्ययन भी अपने आप में एक बहुत ज़रूरी बात है इतिहास के अध्ययन में। तो इसमें दो बातें महत्वपूर्ण होती है, AD और BC. तो AD और BC के बारे में आपको जानने के लिए इसी चैनल पर, NCERT history के चैनल पर डिफरेंस बिटवीन AD और BC को आप देखिए, पाँच मिनट की वीडियो है और ये सबसे महत्वपूर्ण कंसेप्ट है इतिहास की।
तो वो वीडियो आप देखिए और इससे आपको BC और AD का फ़र्क बहुत ही अच्छे ढंग से मालूम होगा। और ये इस लेसन, इस पाठ का सबसे अंतिम भाग आ चुका है, एक अज्ञात लिपि, यानी वो लिपि जब इतिहासकार के सामने आई जिसका अर्थ उसे मालूम नहीं था। जैसे ये मिस्र देश है और जिसे इंग्लिश में इजिप्ट बोलते हैं, यहाँ पर एक लेख मिला, लेकिन इतिहासकारों को कुछ दिनों के बाद में एक ऐसा लेख मिला जो लैटिन भाषा मतलब रोम की भाषा में भी था और मिस्र की भाषा में भी था। तो वो दोनों को देख करके फिर पढ़ पाए कि कैसे किस वस्तु का मतलब कौन सा अल्फ़ाबेट बनता है। जैसे आप यहाँ पर देख रहे होंगे, ये जो बीच में आपको दिखाई दे रहा है ये एक रानी का नाम है। ये आपको जो जीव जंतु वस्तुएं दिखाई दे रही है, उस टाइम में ये देखिए कि के को कैसे लिखा जाता था, इस तरह से एक त्रिभुज की तरह, एल को एक लायन की तरह, शेर की तरह, आई एक बर्छे की तरह दिखाई देता था, ओ ऐसा होता था। तो इस जो नीचे वाली जो स्क्रिप्ट है, लिपि का ज्ञान पहले से था और इसको देख करके दूसरी भाषा का ज्ञान हुआ, क्योंकि वो लेख दोनों भाषाओं में था। ए से ये ईगल जैसी चीज़ है, डी का ये हाथ सा दिखाई दे रहा है, आर से ये होठ से दिखाई दे रहे हैं। तो ए से फिर इसका अर्थ निकाला गया और फिर पता चला ये क्लियोपेट्रा मिस्र की महारानी थी। तो क्लियोपेट्रा बहुत ही अच्छा, मेरा बेटा पास में ही बैठा है, वो मुझे काफ़ी कुछ हिस्ट्री के बारे में बताता रहता है, तो मेरा ज्ञान और अपडेट होता है। तो उपयोगी शब्द आपने देखे, पांडुलिपि का अर्थ क्या होता है, अभिलेख का अर्थ क्या होता है, पुरातत्वविद क्या होते हैं, इतिहासकार क्या होते हैं, स्रोत क्या होते हैं, अज्ञात लिपि से अर्थ कैसे लगाते हैं। तो आप सबका धन्यवाद। लगातार देखते रहिए हमारा चैनल, और चैनल का नाम है NCERT history.